Technical Education hub channel में आपका स्वागत है। आज जानेंगे भारत का संविधान में महत्वपूर्ण टॉपिक प्रधानमंत्री के बारे में। प्रधानमंत्री की नियुक्ति, पदावधि, शपथ एवं वेतन भत्ते, इन सब के बारे में अध्ययन करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। भारत में प्रधानमंत्री का पद सबसे ऊंचा है। जानते हैं प्रधानमंत्री के बारे में। प्रधानमंत्री के बारे में संविधान में इसके नियुक्ति के लिए कोई विशेष प्रक्रिया नहीं दी गई है, लेकिन अनुच्छेद 75 के तहत व्यवस्था किया गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। ध्यान देना है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। प्रधानमंत्री का निर्वाचन नहीं होता है, प्रधानमंत्री के लिए चुनाव नहीं होते हैं। प्रधानमंत्री एक संसद होता है। जानते हैं आगे, संसद में किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत न मिलने पर राष्ट्रपति अपने स्वविवेक से प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। अगर किसी दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं होता है तो राष्ट्रपति किसी को भी प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकता है। वह सबसे बड़े दल का नेता या गठबंधन को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित कर सकता है। अगर किसी दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं होता है तो सबसे बड़े दल को या गठबंधन सरकार को, गठबंधन वाले दल को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित कर सकता है। जो प्रधानमंत्री बनेगा उसे एक माह के भीतर संसद में विश्वास मत हासिल करना होता है। ये अच्छी व्यवस्था है कि अगर किसी दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं होता है तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जा सकती है। आगे देखते हैं प्रधानमंत्री कौन बन सकता है। प्रधानमंत्री कोई भी व्यक्ति बन सकता है जिसे राष्ट्रपति बनाना चाहे। इसके लिए जरूरी नहीं है कि प्रधानमंत्री लोकसभा का सदस्य हो, राज्यसभा का सदस्य हो। अगर वो चुनाव नहीं जीते हैं फिर भी प्रधानमंत्री बनाए जा सकते हैं। बशर्ते रहता है कि उसे छः माह के अंदर लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से किसी एक का सदस्य बनना रहता है। अगर वे छः महीने के अंदर किसी सदन की सदस्यता नहीं लेती है तो उसे अपने पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। अगर प्रधानमंत्री अपने पद से इस्तीफा नहीं दे रहा है तो राष्ट्रपति उसे बर्खास्त कर सकता है और नए प्रधानमंत्री की नियुक्ति कर सकता है। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति सामान्यतः बहुमत दल के नेता को ही करता है और गठबंधन सरकार में बहुमत दल के नेता को ही प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। जानते हैं प्रधानमंत्री की पदावधि, शपथ एवं वेतन भत्ते के बारे में।
यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें। जानते हैं प्रधानमंत्री के शपथ, पदावधि और वेतन के बारे में। प्रधानमंत्री पद ग्रहण करने से पूर्व उसे राष्ट्रपति पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाता है। प्रधानमंत्री को जो है राष्ट्रपति शपथ दिलाता है और अन्य मंत्रियों को प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति ही शपथ दिलाता है। प्रधानमंत्री का कार्यकाल जो है निश्चित नहीं है, वह राष्ट्रपति के प्रशांत पर्यंत पद धारण करता है। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि प्रधानमंत्री उसे किसी भी समय, सॉरी, राष्ट्रपति उसे किसी भी समय हटा दे। ऐसा नहीं है कि आज राष्ट्र प्रधानमंत्री बना और कल हटा दिया, वैसा नहीं है। प्रधानमंत्री को जब तक लोकसभा में बहुमत हासिल है तब तक उसे राष्ट्रपति बर्खास्त नहीं कर सकता। कहने का अर्थ है प्रधानमंत्री बहुमत दल का नेता होना चाहिए, तब उसे बर्खास्त नहीं किया जा सकता। अगर वो अल्पमत की सरकार बनाया हुआ है, बहुमत नहीं है, गठबंधन की सरकार है, अगर गठबंधन फूट हो जाता है तो नए प्रधानमंत्री की नियुक्ति कर दी जाती है। आगे देखते हैं, लोकसभा में अपना विश्वात्म विश्वास मत खो देने पर प्रधानमंत्री को अपना त्याग पत्र देना होगा। त्याग पत्र न देने पर राष्ट्रपति उसे बर्खास्त कर सकता है। लोकसभा में अगर प्रधानमंत्री विश्वास मत हासिल करने में सफल नहीं हुए तो उसे अपने पद से त्याग पत्र देना पड़ेगा। ऐसा एक बार हो चुका है भारत में, विश्वनाथ प्रताप सिंह जो है विश्वास मत हासिल करने में असफल रहे थे। इसलिए प्रधानमंत्री का कार्यकाल कोई निश्चित नहीं है। हो सकता है एक साल के लिए रहे, हो सकता है पाँच साल के लिए रहे, हो सकता है छः महीने के लिए। अगर वो किसी सदन का सदस्य नहीं है तो केवल छः महीने के लिए प्रधानमंत्री रह सकता है। प्रधानमंत्री का वेतन और भत्ते जो है संसद द्वारा समय समय पर निर्धारित किए जाते हैं। वह संसद को प्राप्त होने वाले वेतन और भत्ते प्राप्त करता है। प्रधानमंत्री का अलग से वेतन नहीं होता, वह लोकसभा या राज्यसभा सदस्य रहता है और उस रूप में वेतन लेता है। हमने देखा प्रधानमंत्री और उसके शपथ, पदावधि और वेतन के बारे में। इससे सभी एग्जामों में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें और इसी तरह का वीडियो पाने के लिए बेल आइकन के बटन को भी दबा दें।